नमस्कार friends, doctor J Lal homoeopathy clinic के इस यूट्यूब चैनल में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जिसके बारे में बात करेंगे वो टॉपिक है myopia. ये हमारे आंखों से जुड़ी हुई बीमारी है जिसमें हमें हमारी आंखों से कम दिखाई देने लगता है और आजकल छोटे बच्चों के अंदर में ये बहुत ही ज्यादा कॉमन समस्या है। तो फ्रेंड्स, इसके बारे में बात करने के लिए शुरू करते हैं ये वीडियो। फ्रेंड्स, सबसे पहले जानते हैं कि myopia क्या है। इसको दूसरे नाम से हम शॉर्ट साइटनेस भी बोलते हैं, यानी हिंदी में इसको निकट दृष्टि दोष बोलते हैं। इस प्रॉब्लम के अंदर में हमको जो दूर की वस्तुएं होती है वो धुंधली दिखाई देने लगती है, या हमारी नज़र कमज़ोर होने लगती है, तो दूर की जो चीज़ें होती है वो हमको साफ दिखाई नहीं देती। इस तरह की कंडीशन को myopia बोला जाता है। ये आजकल छोटे बच्चों के अंदर में, स्कूल गोइंग चिल्ड्रन है, उनके अंदर में बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। उनमें जब इस तरह की प्रॉब्लम होती है तो फिर इसको ठीक करने के लिए चश्मा लगाया जाता है और धीरे धीरे वो चश्मा माइनस के नंबर से स्टार्ट होता है और फिर धीरे धीरे इसके नंबर बढ़ते जाते हैं, यानी ये बीमारी धीरे धीरे बढ़ती जाती है। यानी एक एज तक नंबर बढ़ते रहते हैं, एज अराउंड 25 साल की हो जाती है तब उसके बाद से नंबर स्टेबल हो जाते हैं। ये प्रॉब्लम एक्चुअल में क्या होती है, इसके बारे में अगर इसकी थोड़ी साइंस के बारे में हम बात करें तो आप लोगों में से बहुत लोगों ने सुना होगा कि हमारे आंखों के अंदर में रेटिना होता है, जहाँ पर हम जो भी चीज़ देखते हैं उसकी इमेज होती है वो हमारे रेटिना पर बनती है, जिससे हमको प्रॉपर कोई चीज़ दिखाई देने लगती है। अब अगर वो इमेज जो रेटिना पर ना बन के उसके पहले बनने लग जाए तो हमें धुंधला दिखाई देने लगता है, या यूं कहे कि हमें क्लियर दिखाई देना बंद हो जाता है। तो उस टाइम हम आंखों के डॉक्टर के पास जाते हैं और वो आंखें चेक करते हैं और उसके अनुसार हमें आंखों पर चश्मा लगाने के लिए बोलते हैं और चश्मे के नंबर देते हैं। उस नंबर का चश्मा बनाकर हम फिर लगाना स्टार्ट कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम मेल्स और फीमेल्स के बारे में बात करें तो ये दोनों के अंदर ही होती है और ये ज़्यादातर देखा गया कि दोनों आंखों के अंदर में ही होती है, लेकिन कुछ कुछ ऐसे केसेस भी देखे गए हैं जिसके अंदर में ये सिर्फ एक आंख के अंदर में ही प्रॉब्लम होती है। जनरली ये दोनों आंखों के अंदर ही होती है और हो सकता है कि दोनों आंखों के अंदर अलग अलग नंबर हो सकता है, एक में ज़्यादा नंबर हो सकता है, एक के अंदर कम नंबर हो सकता है, लेकिन प्रॉब्लम ये दोनों ही आंखों में रहती है। अब फ्रेंड्स, अगर हम इनके लक्षणों के बारे में बात करें, मतलब इस तरह की प्रॉब्लम जब स्टार्ट होने लगती है तो हमारे शरीर में क्या क्या लक्षण आने लगते हैं, तो उसमें जो सबसे पहले नंबर पर है वो है हमें कोई भी चीज़ देखने में या दूर की चीज़ें जो होती है उसको देखने में थोड़ा सा डिस्कम्फर्टनेस फील होने लगती है, यानी वो आराम से हम देख नहीं पाते हैं। तो ये सबसे पहला लक्षण है इसका। इसके अलावा हमारे आंखों में भारीपन रहने लगता है, क्योंकि हम कोई चीज़ क्लियर देखने की कोशिश करते हैं तो हम आंखों पर जोर डालते हैं, जिसकी वजह से आंखों के अंदर में भारीपन भी रहने लगता है और इसके साथ साथ सिर दर्द भी रहने लगता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम अगर बच्चों के अंदर दिखाई देने लगे तो उनके पेरेंट्स को जल्दी से जल्दी आंखों के डॉक्टर के पास जाकर आंखें चेक करवानी चाहिए और जल्दी से जल्दी उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देना चाहिए ताकि ये बीमारी आगे ना बढ़ सके। छोटे बच्चे जो स्कूल जाते हैं वो कई बार अपने पेरेंट्स को शिकायत करते रहते हैं कि हमें जो ब्लैक बोर्ड पर लिखा हुआ होता है वो ठीक से नहीं दिखाई देता है। तो अगर इस तरह की शिकायत करते हैं तो पेरेंट्स को उनकी बात सुननी चाहिए और उसको सीरियसली लेके उसका जल्दी से जल्दी टेस्ट करवाना चाहिए ताकि और ज़्यादा प्रॉब्लम होने से बच सके।
अब फ्रेंड्स, अगर हम इनके कारणों के बारे में बात करें तो जो सबसे मेन कारण है वो है जेनेटिक। अगर बच्चे के माता पिता में से किसी को भी इस तरह की प्रॉब्लम रही हुई है तो उसमें बच्चे को होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। और अगर बच्चे के माता पिता दोनों को इस तरह की प्रॉब्लम है तो उनके बच्चे को myopia होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके अलावा कुछ और भी कारण देखने को मिले हैं, जिससे प्रेगनेंसी के दौरान अगर मदर अच्छी तरह से न्यूट्रिशन नहीं लेती है, जिसकी वजह से भी बच्चों के अंदर जो ऑर्गन होते हैं वो अच्छे से डेवलप नहीं हो पाते हैं और आगे जाकर इस तरह की समस्या आ सकती है। या फिर बच्चों के अंदर में न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है, या फिर उनको ठीक से खाना नहीं मिल पाता है, या जो अच्छे न्यूट्रिशन वाला खाना होता है वो प्रोवाइड नहीं हो पाता है, तो उस तरह की सिचुएशन में भी इस तरह की कंडीशन डेवलप हो सकती है। इसके साथ साथ बच्चे आजकल मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, कंप्यूटर बहुत ज़्यादा यूज करने लग गए हैं, तो लगातार स्क्रीन पर रहने के कारण भी आईज पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, जिसकी वजह से भी आंखें कमज़ोर होना स्टार्ट हो जाती है और myopia जैसी कंडीशन डेवलप हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ कारण थे। अब हम बात करते हैं कि इसके ट्रीटमेंट के बारे में, इससे किस तरह से बचा जा सकता है और होम्योपैथी के अंदर क्या क्या मेडिसिन है जो इसके लिए काफ़ी इफेक्टिव है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो ये है कि अगर इस तरह के सिम्टम्स बच्चों के अंदर देखने को मिल रहे हैं तो उनको जल्दी से जल्दी डॉक्टर के पास जाकर टेस्ट करवा के और उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देना चाहिए, ताकि इस बीमारी को आगे बढ़ने से रोका जा सके। इसके अलावा बच्चे जो मोबाइल फ़ोन या जो लैपटॉप स्क्रीन यूज करते हैं उस पर टाइम कम से कम दिया जाए या उस तरह की चीज़ों से दूर रखा जा सके, जिसकी वजह से उनकी आंखों पर ज़्यादा जोर ना पड़े। अगर उनका स्क्रीन यूज करना ज़रूरी है तो उसका जो टाइमिंग होता है उस टाइमिंग को कम किया जा सके और जो लॉन्ग टाइम तक स्क्रीन को यूज करते हैं उसमें थोड़ा ब्रेक दिया जाए ताकि आंखों पर ज़्यादा प्रेशर ना पड़ सके। इसके अलावा बच्चों की जो डाइट होती है उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। डाइट में न्यूट्रिशियस फूड को ऐड करना चाहिए। कुछ फ्रूट्स होते हैं जैसे साइट्रस वाले, ऑरेंज, उनको ज़्यादा से ज़्यादा यूज करना चाहिए। इसके अलावा नट्स और ड्राई फ्रूट्स होते हैं वो भी दिए जाने चाहिए, जो कि आंखों के लिए बहुत अच्छे रहते हैं। उसके अलावा जो पालक होता है वो आंखों के लिए बहुत अच्छा होता है। गाजर होती है वो भी विटामिन ए से भरपूर होती है, जो कि आंखों के लिए बहुत अच्छी रहती है। तो इस तरह की चीज़ें उनके खाने के अंदर ऐड करनी चाहिए ताकि उनकी जो आंखों की हेल्थ है वो अच्छी हो सके। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर बच्चों को myopia हो गया है तो छोटी एज के अंदर में जो नंबर होते हैं वो चेंज होते रहते हैं, तो उनके पेरेंट्स को time to time eye checkup करवा के और जो उस टाइम के लिए नंबर होते हैं उसी का चश्मा बना के उनको पहनाना चाहिए। अगर जो नंबर डॉक्टर ने दे रखे हैं उससे अगर अलग नंबर के चश्मे रहेगा तो भी उनके आंखों पर ज़्यादा प्रेशर बनेगा, जिसकी वजह से नंबर और ज़्यादा बढ़ने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। अब अगर फ्रेंड्स इसकी होम्योपैथी में कुछ मेडिसिन के बारे में बात करें तो वैसे तो होम्योपैथी की मेडिसिन होती है वो सिम्टम्स के आधार पर होती है, तो बच्चों में जो और भी सिम्टम्स होते हैं उनको ध्यान में रखते हुए मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती है, जो कि उनके लिए काफ़ी इफेक्टिव रहती है। लेकिन कुछ जो कॉमन मेडिसिन है उसके बारे में मैं बात करता हूँ। तो इसमें जो सबसे पहले नंबर पर जो मेडिसिन है वो है फाइसोस्टिग्मा 3X।
फ्रेंड्स, ये मेडिसिन आई साइट के लिए और eye के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और myopia जैसी कंडीशन में बहुत अच्छा काम करती है। इस मेडिसिन की 2-2 टैबलेट पानी में घोल के और दिन में 3 बार लेनी होती है और इस तरह से इसको कंटिन्यू करते रहना चाहिए। तो धीरे धीरे आंखों की हेल्थ अच्छी करती है और myopia जैसी कंडीशन से बाहर निकालने में मदद करती है। इसके अलावा जो दूसरे नंबर पर मेडिसिन है वो है एगरिकस मस्करिस 30। फ्रेंड्स, ये मेडिसिन भी myopia जैसी कंडीशन के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है और इस मेडिसिन को दिन में 3 बार करके लेना होता है। तो ये जो मेडिसिन है इनको कंटिन्यू करते रहने से धीरे धीरे आंखों की हेल्थ उसमें सुधार आने लगता है और myopia जैसी कंडीशन से बाहर निकलने में हेल्प मिलती है। तो फ्रेंड्स, ये जो 2 मेडिसिन थी ये इस तरह की कंडीशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। इसके अलावा और भी मेडिसिन हो सकती है जो पेशेंट के अदर सिम्टम्स होते हैं उसके आधार पर दी जाती है, क्योंकि homeopathy में जो भी प्रिस्क्रिप्शन होता है वो पेशेंट के सिम्टम्स के अकॉर्डिंग दिया जाता है, तो उनके सिम्टम्स के हिसाब से मेडिसिन और भी चेंज हो सकती है। तो आप एक homeopathy doctor से कंसल्ट करके और ट्रीटमेंट स्टार्ट करने से आपके लिए काफ़ी इफेक्टिव रहेगा। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैंने कोशिश की कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा myopia के बारे में पता चल सके और myopia से कैसे बच सकते हैं और उसके साथ साथ homeopathy की कुछ मेडिसिन भी बताई। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी लाभदायक रहा होगा और आपको पसंद भी आया होगा। और अगर आपके फ्रेंड्स या रिलेटिव में भी इस तरह की प्रॉब्लम है तो उनको भी आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं ताकि वो भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिए और अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि मेरे आगे आने वाले फ्यूचर में और भी जो वीडियो है वो भी आपको मिलते रहे और आप उनसे लाभ उठाते रहे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।